वंदे मातरम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? बिल्कुल ठीक होंगे, मुझे उम्मीद है सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे। आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ। सब्सक्राइब किया अपने चैनल को मेरे, और आपने लाइक किया है, आपके सुझाव मिले हैं, आपके सुझावों पे मैं थोड़ा काम कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि मैं थोड़ा इम्प्रूव करूँगा। आप मेरे को सजेशंस देते रहिए, मैं इम्प्रूवमेंट करता रहूँगा। बहुत लंबी यात्रा हमने करनी है अभी, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग अक्सर बातें करते रहते हैं कोई ना कोई शब्द ला करके, और वो शब्द होता है हमारे आसपास का। तो आज हम ऐसा करेंगे कि पिछली बार हमने हमने बात की थी ना कि नौजिया या नौशिया, और एक शब्द हमने यूज़ किया था डिज़ास्टर। तो इनमें से हमें ये मालूम पड़ा कि एस्टर या एस्ट्रॉन शब्द है वो कहाँ से जुड़ा हुआ है, कि वो आकाश से या तारों से या ग्रहों से या खगोलीय पिंडों से जुड़ा हुआ है। ऐसे ही एक शब्द है कॉस्मो या कॉस्मोस, तो वो ग्रीक वर्ड है कॉस्मो, वो के ओ एस लिखते थे, K O S M O, Cosmo. और हम जब उसको इंग्लिश में पढ़ने लगे तो इंग्लिश में वो के की जगह सी हो गया, C O S M O या C O S M O S, Cosmo, Cosmos, ठीक है। तो जो हमारे अंतरिक्ष यात्री जाते हैं या किसी देश के जाते हैं तो वो कहते हैं एस्ट्रोनॉट्स। रशियंस होते हैं तो वो कहते हैं कॉस्मोनॉट्स। बात वही है, कहने का फ़र्क है। अंतरिक्ष, यूनिवर्स या कोई चीज़ ऑर्डर में होती है उसको भी कहते हैं कॉस्मो वर्ड, वहाँ भी यूज़ होता है। कोई सही ऑर्डर में कोई चीज़ होती है ना तो वहाँ पे भी यूज़ होता है। तो वो कैसे होता है अगली बार बताएंगे। आज हम एस्ट्रोनॉट्स और कॉस्मोनॉट्स से रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो आप सबने तो देखा ही है, जब नौजिया की बात हुई थी या बात हुई थी डिज़ास्टर की, तो उनमें से ये एस्ट्रा निकल गया। और नौजिया जब पढ़ा था तो हमें मालूम पड़ा कि नाउज या नौतीज, तो यात्री या नाविक। अब ये बात आ गई कि जो अंतरिक्ष में यात्रा करने के लिए ट्रेंड हैं, जिनको स्पेस में, आउटर स्पेस में जाने के लिए ट्रेनिंग दी गई है और वो यात्रा करते हैं, वो लोग एस्ट्रोनॉट्स हैं। तो एस्ट्रल और नॉट्स, वो दो चीज़ बन गई। नॉर्थीज आप पहले पढ़ ही चुके हैं तो आपके लिए मुश्किल नहीं है कि कहाँ से आ गया। ऐसे ही कॉस्मोस, यूनिवर्स या ऑर्डर में कोई चीज़ है या वर्ल्ड के लिए भी यूज़ होता है, बहुत सी जगहों पे यूज़ होता है। तो उसमें अगर हमने जोड़ दिया नॉट्स तो कॉस्मोनॉट्स हो गया। तो आपको मालूम पड़ गया अभी ये क्या है, ज़्यादा मुश्किल वाली कोई चीज़ है नहीं। ठीक है दोस्तों, तो अब ये ऐसा नहीं कि इतना ही है, ये संस्कृत का जो नौ शब्द है ना, वहाँ से इतने सारे शब्द निकले हुए हैं कि क्या बताऊँ। हम उस पर चर्चा करते रहेंगे, हम उसको देखते रहेंगे, समझते रहेंगे। आपको मालूम है तो आप भी मुझे बताइए कमेंट्स में, मैं आपकी इंतज़ार करूँगा। तो हमारी यात्रा आगे चलती रहेगी। एक शब्द से क्या-क्या निकलता है ये अभी हमें देखना है। तो आपने ध्यान दिया उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।